हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो माई स्टेडी फीड चैनल दोस्तों ओज का टॉपिक है वाई एम श्रीए यानि याइंग वेन क्रिस्टियन एस्टोस्टियेशन दोस्तों इससे पहले मैं लक्षिभाई कालेज आप फिजिकल एजिकेशन गौलियर एंद स्रीहरमान भ्याइब कर सारे कमंडर के बारे में बता चुकी हूँ इसे आप चैनल के प्रेलिस्ट में जा करके देख सकते हैं तो आज जानते हैं वाई एम सीय के बारे में वीडियो क कि वाई एम सीय का फुल फॉर्म क्या होता है यहने कि यंग मैं क्रिस्टियन एस्सूसियेशन समसे पहले बात करेंगे कि बिस सुईस्तर पर इसकी इस्थापना कम हुआ था तो बिस सुईस्तर पर इसकी इस्थापना जो है छे जून 1844 में जार्ज बिलियम द्वारा लंद जाता है और इसका जो मुख्याले है जिनेवा स्रुजन लैंड में है ठीक है तो क्या संदि अगर विश्टु इस्थापना कम हुआ से सबसे पहले तो 6 जून 1844 में जार्ज बिलियम द्वारा लंदन में ठीक है मुख्याले जिनेवा स्रुजन लैंड में अब मैं बात करू कि भारत में इसकी इस्थापना कम हुई विश्टु इस तर पर तो 6 जून 1844 जार्ज बिलियंदरा लंदन में हुआ बर भारत में इसकी इस्थापना जो है वायम सीए के अधिन भारत में वायम सीए कालेज आफ फीजिकल एजुकेशन की इस्थापना 2020 में चिन्यु मत्रास में चिन्यु का है पूरु नाम मत्रास था यानि क्मिलाडो के चिन्यु में अमेरिका से आये हुए भी शिक्रुषिस सग्ये जिन का नाम श्रीयिक रुभक था उने के द्वारा इसकी इस्थापना किया गया तो भारत में YMCA की स्थापना यानि YMCA कल जा फिजिक रूजिके सिंग की स्थापना कप किया ही तो उनिस सो बीस इसमें हैरी क्रोबग द्वारा कहां पी चन्नेई में तमिल्लाडू में ठीक है तो चन्नेई न करके मद्रास भी कह देगा तो उसी का पुरान नाम चन्नेई का है वो पेंसिल वानिया के निवासी थे कहां किराने वाले थे पेंसिल वानिया के और भारत में सारेरी के सिच्छा के पितामह कहे जाते हैं तो इसमें जो भी बता रहे हैं वह हमेशा पुछे जाते हैं अब कोश्चन ने पुछे कि भारत में सारेरी सिच्छा के पितामह कौ तो अभी तक क्या समझिया आप कि इसकी स्थापना कब हुई कि नई में हैरी क्रुबग द्वारा इसकी स्थापना किया गया और है क्रुबग को भारत ने साज सिच्छा का पितामा कहा जाता है इसकी प्रथम निर्देसा तक्टर एजी दोहरान थे अब मैं इससे संब्दित वायम सीय से संब्दित भेरी इंप्वर्टन टापिक जो है जो अक्सर पुछ पुछ जाती है तो बहना है कि भारत का पहला साज सिच्छा प्रसिच्छा महाविद्याले था ठीके तो यह क्या है बारत का पहला साज सिच्छा प्रसिच्छ महा विद्याले क्यों तु कं था राई मुत है तो तह अब आप नहीं भुलेंगी भारत ने पहला साइजेशा पसेशा सथान कौन था वायम सीय था ठीक है आए यह दशीए अज़ीवी एस्षिया का भी है और वायकर लगच्छे क्या को अपनाया था ठीक है किस सिधांद को किस्चिन सिधांद को अपनाया था तो दियान में रखे कि वह एंसी एक हला अच्छा क्या है आप इसका मूटू क्या था इसका मूटू था दो एविडेंट लाइफ यानि प्रचूर मात्रा में जीवन ठीक है और फिर 1860 में इसके स्व 26 में अब तक स्वायत विश्विद्याले की संब्द था तमिलारू सारी सिच्छा एवं खेल विश्विद्याले से हो गई ठीक है यानि कि 2006 से अब तक अठाव निस्सुच्यासी में तो इसको आटूनॉमस कॉलेज की सेड़ी में रख दिया गया और इसके संब्द हो गया था मद्रास विश्विद्याले से अग्छे में 2006 से अब तक फिर क्या हुआ 2006 से अब तक स्वायत विश्विद्याले की संब्द था जो है तमिलारू सार भी इसले से इसमें कोर्स को चला जाते हैं जैसे डिपीए वी पी ए बीपीए अधा अन्य डिप्लूमा एंड सर्टिफिके कोर्स इसमें चलाया जाते हैं तो दोस्तों यह था वायमसी इस रिलेटिव हैं भी इंप्रटन टॉपिक जो आपके एक्जाम में हर बर पूछे ज तो इसमें पांच छी कोस्चन आपको जरूल पता है उसमें से कोई ने कोई हर बार जरूल देता है तो पहरा कोश्चन क्या बना कि 202 पर इसके इस्थापना कब हुई तो छेजन उठारा से जोगाल इसमें जैजबरीजन लंडन द्वारा ठीक है और इसका मुख्याल है कहा है प्जिनिवा सुचल लंडन में भारत में कब अस्थापना हुआ तो 1920 में मद्रास में हैरी कुरूबग द्वारा भारत में सारे सिचा का प्रिता मागी से कहा जाता है तो हैरी कुरूबग को निवासि थे पेंसिल वामिया के भारत में योड़े के प्रथम निदेश से कौन अब भायत में सारे सिच्छा का पहला पर सेच्छर महाविध्याल है कौन था तो यम्सी यह लच्छ क्या था बाड़ी मायन एंड इस्प्रिट व्यम्सी यह का मोटो क्या था यानि प्रचुल मतला में जीवल ठीक है और यम्सी यह को अटनोमस कालेज की सेड़ी में कभू अब 2006 से अब तक इसकी समझता किसी है तभी नादुसाय से चक्यल विस्विद्याले से इसमें कोंगों से कोर्स चला जाते हैं तो डिपीएट बिपीएट और अमने डिप्लोमा सर्टिफिकेट कुर्स तो यह था वायर सिय के बारे में आयों कि आपको बहुत अच्छी समझ में आ गया होगा यदि आपके मन में कोई सवाल हो पीजी के रिजिकरिशन से रिलेटेट इसके कोर्स से समंधित किसी भी टापिक से रिलेटेट तो आप मुझे कमेंट में जरूर बताएए मैं उसका डाउट जरूर क्लिए करने के कोशिस करूंगी तो दोस्तों इस वीडि वीडियो आगे पाने के लिए भी लाइक के जरूर प्रेस कर लिए क्योंकि निश्ट है जो ही मैं नया वीडियो अप्लोड करूंग उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुचे तो मिलते हैं निश्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद झाल